Hello dear students, welcome to the Navdeep sir's physics class. तो अपने कर रहे थे राजस्थान बोर्ड की फिजिक्स का चैप्टर नंबर 15, CBSE BOARD में चैप्टर नंबर 13 है और आज अपने इसका पार्ट नंबर 9 करने जा रहे हैं INGLISH MEDIUM के स्टूडेंट के लिए। और आज के जो अपने टॉपिक हैं वो हैं एवरेज या मीन लाइफ, और दूसरा जो टॉपिक है वो है properties and comparison of alpha beta and gamma rays. तो प्रीवियस वीडियो में अपने पढ़ा था हाफ लाइफ के बारे में और आज अपने पढ़ेंगे एवरेज या मीन लाइफ के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो देखिए अपना जो पहला टॉपिक है वो मीन लाइफ या इसे एवरेज लाइफ बोल देते हैं, ठीक है ना। जो बुक में है इसका नाम एवरेज लाइफ दिया हुआ है या मीन लाइफ भी इसे नाम दे देते हैं अपने। तो देखो होता क्या है, अपने पहले इसकी इंट्रोडक्शन पढ़ते हैं, थियोरेटिकली सब कुछ समझा रखा है मैंने कि in a radioactive substance the number of active nuclei will decrease exponentially with respect to time. मतलब कि एक जो रेडियो एक्टिव सब्सटेंस होता है अपना, उसमें क्या होते हैं, जो नंबर ऑफ एक्टिव न्यूक्लियाई होते हैं वो क्या होते हैं, टाइम के रिस्पेक्ट डिक्रीज होते जाते हैं एक्सपोनेंशियली। आपको पता है कि नंबर ऑफ एक्टिव न्यूक्लियाई आपको मैंने बताया था n is equal to N zero E की पावर क्या होता है, माइनस लैम्डा टी के इक्वल आता है, ठीक है। तो ये आपको ग्राफ भी मैंने इसका बताया था कि इस टाइप से ग्राफ आता होता है और वो ऐसे डिक्रीज होता जाता है नीचे की तरफ, तो डिक्रीज होते जाते हैं। नेक्स्ट पॉइंट देखो, but number of active nuclei will be zero in infinite time. ये मैंने क्वेश्चन आपसे प्रीवियस वीडियो में पूछा था कि जो नंबर ऑफ एक्टिव न्यूक्लियाई हैं वो ज़ीरो कब होंगे। जब मैंने आपको ये एग्जांपल दिया था कि एक आपका जो सब्सटेंस है उसमें पहले 1000 न्यूक्लियाई थे, फिर उसमें एक हाफ लाइफ के बाद कितने रह गए, 500 रह गए, फिर नेक्स्ट हाफ लाइफ के बाद उसमें 250 रह गए, फिर 125 रह गए। तो ऐसे मैंने कहा था कि ये प्रोसेस आगे से आगे चलती जाती है, तो आपको फाइंड करना है कि ये ज़ीरो कब होंगे। तो देखो ज़ीरो कभी नहीं होंगे क्योंकि आगे से आगे हाफ हाफ होते जाएँगे और हाफ हाफ होते जाएँगे तो वैल्यू हमेशा छोटी होती जाएगी, लेकिन कोई भी ऐसा नंबर नहीं होगा जिसको आप क्या करो 2 से डिवाइड करो और इज इक्वल टू में क्या आ जाए, ज़ीरो आ जाए। ऐसा कोई भी नंबर एग्जिस्ट नहीं करता। तो इसका मतलब क्या है कि जो आपके नंबर ऑफ एक्टिव न्यूक्लियाई हैं वो ज़ीरो कब होते हैं, इनफाइनाइट टाइम के बाद होते हैं। भी अपने वो टाइम का अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि वो टाइम कितना होगा। तो अपने क्या करते हैं कि आप ये टाइम तो क्या आ गया, टोटल जो टोटल जो टाइम आपके पास आ गया वो आपका इनफाइनाइट आ गया। तो अपने क्या करते हैं, so we use mean life या average life instead of total life. तो अपने टोटल लाइफ तो निकाल ही नहीं सकते क्योंकि इनफाइनाइट की कोई फिक्स वैल्यू नहीं होती है। तो अगर आपको कह दें भी टोटल लाइफ निकालो, भी कोई भी आपको सब्सटेंस दे दिया, वो टोटल 100% कब तक क्या होगा आपका, जो एक्टिव न्यूक्लियाई है उसमें ख़त्म हो जाएँगे, तो वो कभी नहीं होंगे, इनफाइनाइट टाइम तक चलता रहेगा। तो अपने क्या करते हैं कि इसके लिए मीन या एवरेज लाइफ डिफाइन कर देते हैं।
ठीक है। तो अब एवरेज लाइफ क्या होती है वो इसकी डेफिनेशन देखो, ये आज के टॉपिक की डेफिनेशन है यहाँ से। तो देखो द एवरेज या mean life of a radioactive substance is defined as, इसको डिफाइन कर, करते हैं। देखो क्या डेफिनेशन होती है इसकी, जो इसका फॉर्मूला है वो इसकी डेफिनेशन होती है, ठीक है ना। तो फॉर्मूला इसका क्या दिया हुआ है कि the ratio of total life of all the radioactive atoms, मतलब कि जितने रेडियो एक्टिव एटम्स हैं उन सब की total life to the total number of atoms, इन दोनों के रेशियो को अपने क्या बोल देते हैं, हाफ, सॉरी एवरेज या मीन लाइफ बोल देते हैं। और it is denoted by tau, इसको अपने टो से क्या करते हैं, डिनोट करते हैं। तो टो यहाँ पे सेकंड बार आ गया, फर्स्ट बार अपने टो जो सिंबल लेते थे वो फर्स्ट चैप्टर में भी पढ़ा था और प्रीवियस ईयर भी आपने पढ़ा हुआ है कि टॉर्क के लिए लेते थे, ठीक है ना, टॉर्क के लिए लेते थे। और फर्स्ट चैप्टर के लास्ट का टॉपिक है उसमें भी अपने क्या करते हैं, टॉर्क निकालते होते हैं किसी डाइपोल पे, ठीक है। तो आपको पता लग गया होगा ही। अब देखो क्या होती है मीन लाइफ, ऊपर वाली लाइन से तो नहीं समझ आ रहा भी। अगर अपने क्या करें, सारे एटम्स की एजेस का सम कर दें, sum of ages of all atoms, उन सब की क्या कर दें, सम कर दें और उसको क्या करें, नंबर ऑफ एटम से डिवाइड करते हैं। अब इसको एग्जांपल के थ्रू समझो। देखो क्या है मीन लाइफ होती क्या है कि आपको एक एटम सॉरी सब्सटेंस दे दिया, कोई भी रेडियो एक्टिव सब्सटेंस। अब इसमें क्या होंगे, एटम्स प्रेजेंट होंगे, आपको पता है। और ये एटम्स या ये न्यूक्लियाई क्या होंगे, दूसरे एलिमेंट्स में क्या होते रहते हैं, चेंज होते रहते हैं रेडियो एक्टिविटी की जो इंसिडेंट होती है। यही होता है कि दो या दो से ज़्यादा ये क्या हो जाते हैं, एलिमेंट्स में डिवाइड हो जाते हैं। तो अब देखो होगा क्या कि मान लो स्टार्टिंग में जब आपका बिल्कुल स्टार्ट वाला टाइम था, ये वाले न्यूक्लियाई क्या हो गए आपके, चेंज हो गए या डिके हो गए, इनको डिके होना बोलते थे चेंज होने को, ठीक है ना, डिके हो गए। तो ये वाले न्यूक्लियाई तो बिल्कुल स्टार्टिंग में डिके हो रहे हैं और मान लो कि ये वाले न्यूक्लियाई क्या हो रहे हैं, हाफ लाइफ तक डिके हो रहे हैं, मतलब ये बीच वाले। तो अब देखो अगर मैं कार्बन की बात करता हूँ तो देखो कार्बन की जो हाफ लाइफ होती है वो five seven double zero years होती है, ठीक है ना, इतने ईयर्स क्या होती है कार्बन की हाफ लाइफ होती है। तो अब क्या होगा कि जो कार्बन के मतलब क्या है इसका भी, जो हाफ न्यूक्लियाई होंगे, मतलब आपने कोई कार्बन सब्सटेंस लिया और उसमें हंड्रेड न्यूक्लियाई थे तो सत्तावन सौ साल बाद, मतलब five seven double zero years के बाद क्या होगा, जो इसमें नंबर ऑफ न्यूक्लियाई होंगे वो फिफ्टी रह जाएँगे हंड्रेड की जगह पे। तो मतलब फिफ्टी न्यूक्लियाई क्या हो गए, डिके हो गए। तो इसमें क्या है कि जब बिल्कुल स्टार्ट हुआ था डिके, उस टाइम जो न्यूक्लियाई डिके हुए उनकी लाइफ तो बहुत कम हुई। अब जो क्या होंगे न्यूक्लियाई आपके लास्ट में डिके होंगे उनकी लाइफ बहुत ज़्यादा होगी, मतलब कि कुछ तो पहले क्या हो गए डिके हो गए और कुछ क्या होंगे लास्ट में डिके होंगे। तो पहले और लास्ट के डिके में जो डिफरेंस तो हो गई कि मान लो सत्तावन सौ साल में ये क्या होता है पूरा आपका जो कार्बन है वो डिके हो जाता है। अब मान लो जब इसमें से पहला एटम डिके हुआ उस टाइम कितना टाइम बीत गया था, 75 ईयर्स बीत गए थे। अब जब इसमें क्या हुआ, दूसरा एटम डिके हुआ तो तब क्या हुआ, 79 ईयर्स हो गए थे। ऐसे होता है, ठीक है। तो क्या हुआ कि 4 साल में एक ओनली क्या हुआ, इसमें डिके हुआ। तो ये एक एग्जाम्पल के थ्रू बताया मैंने आपको, ज़रूरी नहीं है ऐसा ही होता हो। मतलब कि इन दोनों जो एटम के डिके में कितना का गैप आ गया, 4 साल का। तो ऐसे सारे एटम्स के बीच में क्या आता जाएगा, गैप आता जाएगा। मतलब डिके होने में कुछ एटम तो पहले डिके हो जाते हैं और कुछ एटम बाद में डिके होते हैं। तो हर एक की एज क्या होती है, अलग-अलग होती है हर एक एटम की। तो उन सभी एटम्स की एज का अपने क्या कर देंगे, सम कर देंगे। मतलब पहले की, दूसरे की, तीसरे की, चौथे की, इस टाइप से सारे का सम करके और उसको नंबर ऑफ एटम से क्या कर देंगे, डिवाइड कर देंगे। तो अपने पास जो वैल्यू आएगी वो किसकी आएगी, आपके पास एवरेज या मीन लाइफ की वैल्यू आ जाएगी, ठीक है ना। समझ आ गया होगा आपको मुझे लगता है। अब नेक्स्ट देखो इसका फॉर्मूला डेरिवेशन करते हैं। तो भाई जो डेफिनेशन अपने देते हैं उसका फॉर्मूला निकालना तो ज़रूरी होता है, तो तभी अपने इसका फॉर्मूला डिराइव करते हैं जो अपना एवरेज या मीन लाइफ है। तो देखो क्या है, फॉर्मूला डेरिवेशन करने के लिए कुछ क्वांटिटीज़ अपने को माननी पड़ती हैं या लेनी पड़ती हैं। तो देखो क्या करते हैं कि अपने लेते हैं let we have a radioactive substance in which number of active nuclei at T is equal to zero time पे कितने हैं, एन ज़ीरो हैं। ये अपने मानते ही होते हैं, पहले भी मानते ही होते थे। मतलब number of active nuclei T is equal to zero, मतलब इनिशियल टाइम पे एन जीरो है। अब आफ्टर टाइम की टी क्या हो जाते हैं, ये वाले नंबर ऑफ एक्टिव न्यूक्लियाई कितने रह जाते हैं, एन रह जाते हैं इसमें से। और इसके लिए रदरफोर्ड सोडी ने जो लॉ दिया था N is equal to N zero E की पावर क्या होता है, माइनस लैम्डा टी होता है किसी टाइम टी पे नंबर ऑफ एक्टिव न्यूक्लियाई, तो एन रह जाते हैं उसके बाद। तो अब अपने क्या करते हैं कि अपने को तो सभी का सम निकालना है, सारे जितने न्यूक्लियाई हैं उन सब की एज का सम निकालना है। तो सम निकालने के लिए जो मैथमेटिक्स में या फिजिक्स में काम आता है वो चीज़ है इंटीग्रेशन। तो अपने को इंटीग्रेशन मेथड से निकाल सकते हैं। डायरेक्ट तो आपको पता है कि डायरेक्ट तो आपके पास एक आंसर है, भी इनफाइनाइट टाइम लगेगा सारों को डिके होने में। तो अब इनफाइनाइट की क्या वैल्यू होती है वो अपने को नहीं पता। तो अपने क्या करते हैं कि उस तरीके से ना निकाल के इसको इंटीग्रेशन मेथड से निकालेंगे। तो इंटीग्रेशन मेथड के लिए अपने क्या करते हैं, मान लेते हैं कि after it let more D N nuclei decays in a small time D T. भाई देखो स्टार्टिंग में तो टी टाइम में तो कितने डिके, इसमें से क्या हो गया कि जो एन ज़ीरो थे और एन रह गए। अब मान लिया कि जो डी टी टाइम है एक बहुत ही स्मॉल टाइम पीरियड मान लिया इस टी टाइम के बाद, ये तो था बिल्कुल ज़ीरो टाइम, ये आ गया टी टाइम और बिल्कुल इसके पास आ गया डी टी टाइम, ठीक है। तो अब ज़ीरो पे तो कितने थे, एन ज़ीरो थे, अब टी टाइम पे कितने हो गए, एन हो गए, और डी टी इन दोनों टाइम पीरियड के गैप के बीच कितने हो गए, डीके हो गए, ये वाले डी एन हो गए। मतलब डी एन जो न्यूक्लियाई हैं इनको डीके होने में D T, sorry D T total time में इतने हो जाते हैं ये डीके, ठीक है। तो अब देखो इनको टोटल टाइम लगा कितना, देखो टी टाइम तो पहले बीत चुका था और डी टी टाइम और लगा, तो मतलब टोटल टाइम तो इनको डीके होने में क्या होगा, टी प्लस डी टी लगा। कैसे भाई, देखो ये डी एन न्यूक्लियाई क्या है, पड़े हुए थे, स्टार्टिंग में जीरो टाइम था, कुछ टाइम बीता ये नहीं डिके हुए, कुछ टाइम और बीता, टी टाइम बीत गया, टी टाइम तक ये डिके नहीं हुए, मतलब ये पड़े रहे। अब टी के आगे अपने डी टी टाइम यानी बहुत स्मॉल टाइम लेते हैं, उसमें क्या हो जाता है, इन सब का डीके हो जाता है, मतलब ये चेंज हो जाते हैं दूसरे सब्सटेंस में। तो अब इनकी जो लाइफ है वो कितनी रही, देखो जीरो से टी टाइम तक ये जीवित थे मतलब, और डी टी टाइम में क्या हो गए, डीके हो गए, तो मतलब ये जीरो से टी टाइम तक क्या रहे, जीवित रहे। तो इसका मतलब जो इनकी लाइफ है वो कितनी है, एक न्यूक्लियाई की टी है, ठीक है ना। भी इसमें क्या है कि मान लो आपके पाँच न्यूक्लियाई डीके हो गए एक सेकंड में, तो मतलब जो ये पाँच न्यूक्लियाई हैं इनकी जो लाइफ है इस एक सेकंड से पहले वाले टाइम जितनी लाइफ होगी, जितना टाइम बीत गया टी टाइम, तो इन पाँच न्यूक्लियाई में से हर एक की लाइफ कितनी है, टी है, ठीक है ना। पहले की टी है, दूसरे की भी लाइफ टी है, तीसरे की भी टी है, चौथे की भी और पांचवें की भी टी है। तो देखो अगर मैं इनकी टोटल लाइफ निकालना चाहूँ तो क्या करूँगा, पाँच को टी से गुणा कर दूंगा। भी एक मान लो कि ए आपकी क्लास में एक स्टूडेंट की एज सिक्सटीन ईयर्स है और पांच स्टूडेंट की टोटल आपसे एज पूछ ली भी पाँच की मान लो सिक्सटीन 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 है, तो पांचों की टोटल बताओ, तो आप क्या करोगे, सिक्सटीन को पाँच से मल्टीप्लाई करोगे। तो वही चीज़ यहाँ पे है कि अपने क्या करेंगे कि डी एन जो एटम्स हैं इनमें से हर एक की जो लाइफ है वो कितनी है, टी ईयर्स है, तो टोटल कितनी हो जाएगी इन सब की, टी इंटू डी एन हो जाएगी। देखो थोड़ा सा हार्ड है टॉपिक ये वाला, लेकिन अगर आप इसको दो तीन बार करोगे तो आराम से समझ आ जाएगा, साथ साथ समझते चलो। अब टोटल एज आपने क्या निकाली है, ये तो डी एन एटम्स की निकाली है, डी एन एटम्स के लिए डिफाइन कर दिया, अभी ये वाली टोटल एज आई है। अब total age of all atom निकालने के लिए अपने क्या करेंगे, इसका इंटीग्रेशन कर देंगे टी इंटू डी एन का, ठीक है। टी इंटू डी एन का इंटीग्रेशन किया तो देखो लिमिट यहाँ पे मैंने लगाई है जीरो से लेके और इनफाइनाइट तक, लेकिन जो मैंने आपको बताया था कि लिमिट लगती है वो हमेशा इस जो जिस वेरिएबल के रिस्पेक्ट आप इंटीग्रेशन कर रहे हो उसकी लिमिट लगती होती है, मतलब यहाँ एन की लिमिट लगेगी, डी एन लिखा हुआ है तो। तो देखो एन की लिमिट तो अपने को नहीं पता, देखो एन ज़ीरो तो स्टार्टिंग में क्या होते हैं आपके पास नंबर ऑफ एक्टिव न्यूक्लियाई होते हैं, और लास्ट में कितने बचते हैं वो अपने को नहीं पता, लेकिन फिर भी मैंने यहाँ पे जीरो टू इनफाइनाइट लिमिट लगाई हुई है, ठीक है ना। ये लिमिट लगाई क्यों आ, अभी देखो आगे दो तीन स्टेप के बाद आपको पता लग जाएगा, तभी मैंने लगाई हुई है, लेकिन वास्तव में यहाँ लिमिट नहीं लगती होती है स्टार्टिंग में, क्योंकि इसकी लिमिट अपने डिफाइन नहीं कर सकते डी एन की कितनी है। तो देखो क्या करते हैं अपने, कि मीन और एवरेज लाइफ निकालने के लिए तो क्या फॉर्मूला क्या था ऊपर आपके पास जो फॉर्मूला था कि sum of ages of all atom upon में नंबर ऑफ एटम। तो सम तो अपने पास ये वाला आ गया और नंबर ऑफ एटम टोटल कितने हैं, एन जीरो है। स्टार्टिंग में आपने कितने लिए थे, एन जीरो लिए थे भाई। टोटल जो आपने सबस्टांस लिया है उसमें एटम कितने थे, एन जीरो थे, तो उससे डिवाइड कर दिया टोटल एज को। अब वन अपॉन एन जीरो को अलग लिखा और इसको ऐसे लिख दिया और इसको इक्वेशन नंबर दे दी ए, ठीक है ना। अब क्या किया कि according to the Rutherford Soddy's law, Rutherford Soddy का लॉ जो अपने को कहता है वो कहता है कि D N upon D T lambda N के इक्वल होते हैं। तो डी एन की वैल्यू यहाँ से निकालें तो क्या आ जाएगा, ये डी टी इधर मल्टीप्लाई में आ जाएगा इनके, तो लैम्डा एन डी टी आ जाएगा। अब इस डी एन की वैल्यू आप यहाँ पे पुट कर दो इस डी एन की जगह पर, ठीक है ना। डी एन की वैल्यू आपने डी टी की फॉर्म में निकाल ली, क्योंकि टी की लिमिट अपने लगा सकते हैं। अभी स्टार्टिंग में तो टाइम जीरो था और लास्ट में क्या है, इनफाइनाइट टाइम तक जाता है, अपने को ये पता है इनफाइनाइट टाइम तक जाता है लास्ट में। तो जीरो टू इनफाइनाइट अपने लिमिट लगाएँगे और वो लगाएँगे इस टाइम की। ये डी एन की लिमिट ना हो के किसकी लिमिट लगाई है, टाइम की लगाई है। देखो लिमिट तो इस स्टेप में जाके लगेगी आगे, जब आप इसकी वैल्यू यहाँ पे पुट करोगे तो ये आ जाएगा one upon N zero, putting the value of D N in equation A, तो वन अपॉन एन जीरो और इंटीग्रेशन में आ जाएगा lambda N T D T, ठीक है, ये आ जाएगा और जीरो टू इनफाइनाइट इसकी लिमिट आ जाएगी। तो अब देखो जीरो टू इनफाइनाइट इस टी की लिमिट है, तो यही लिमिट अपने बनी तो इस स्टेप में है, लेकिन इसको स्टार्टिंग से लगा दिया क्योंकि बुक में लगा रखा था ऐसे, तो चेंज इसको नहीं करा। आप बुक के हिसाब से चलो, आपको मैं हमेशा कहता हूँ राजस्थान बोर्ड की बुक के हिसाब से आपको चलना है अगर राजस्थान बोर्ड में पढ़ रहे हो तो। तो बुक में ऐसा दिया हुआ तो जीरो टू इनफाइनाइट लिमिट लगा दी, टी की लिमिट है। अब देखो अपने जानते हैं कि जो एन की वैल्यू होती है वो फिर से रदरफोर्ड सोडी ने क्या करी थी, इक्वेशन निकाली थी कि एन की वैल्यू क्या होती है, एन जीरो ए की पावर माइनस लैम्डा टी, याद होगी होगी ये इक्वेशन तो। तो ये वाली एन की वैल्यू आप यहाँ पे पुट कर दो इस एन की जगह पर, तो यहाँ पुट करोगे तो ये लैम्डा एन जीरो ए की पावर माइनस लैम्डा टी और टी डी टी पड़ा ही है, तो टी डी टी पड़ा ही है। अब इसमें से जो जो चीज़ें कांस्टेंट है वो बाहर ले लो, तो लैम्डा एन जीरो कांस्टेंट है तो ये बाहर आ जाएगा, तो lambda N zero upon N zero पड़ा ही था, और अंदर जो बचेगा टी ई की power minus lambda T D T, ये बच जाएगा। अब देखो आप बाहर वाला तो क्या हो जाएगा, एन जीरो से एन जीरो कैंसिल और बचा यहाँ पे लैम्डा। अब बात आती है इंटीग्रेशन की, तो ये वाला जो इंटीग्रेशन है भाई एक पेज का इंटीग्रेशन है पूरा, तो आपके इतना बड़ा इंटीग्रेशन ना दे के इसका डायरेक्ट वैल्यू दे दी। इसकी जो वैल्यू होती है वो होती है वन अपॉन लैम्डा स्क्वायर, ये वैल्यू आती है इस इंटीग्रेशन की। अब आप कहोगे भी सर कैसे होता है, देखो मैथमेटिक्स वाले स्टूडेंट जब आपके क्या हो जाए कि जो आपका इंटीग्रेशन वाला चैप्टर है वो कंप्लीट हो जाए। मतलब इंटीग्रेशन में एक फार्मूला आता होता है, जैसे आप डिफरेंशिएशन में फार्मूला करते थे ना, डी अपॉन डी एक्स मान लो आपको ए इंटू बी दे दिया, भी दो क्या फंक्शन आपको मल्टीप्लाई में दे दिए, तो इसमें क्या करते थे, पहले को छोड़ते थे D B upon D X कर दिया, फिर दूसरे को छोड़ते थे मतलब बी को छोड़ा और यहाँ पे क्या कर दिया, D A upon D X, ऐसे डिफ्रेंशिएशन करते थे। तो बिल्कुल यही फॉर्मूला या you we formula बोल देते हो आप इसे, you into we वाला फॉर्मूला। तो you we formula या ए इंटू बी वाला फॉर्मूला था, तो बिल्कुल वैसा ही फॉर्मूला इस इंटीग्रेशन में होता है। इसमें एक ये ए हो जाता है और एक फंक्शन इसमें बी हो जाता है, ठीक है। तो ये वो लगाएंगे इसमें, तो वो बहुत बड़ा फॉर्मूला है, बारहवीं क्लास में आता है। और आपके क्या है कि जो आप मैथ वाले स्टूडेंट हो, साथ में बायो वाले स्टूडेंट भी हैं आपके, और वो ये फार्मूला पढ़ने में क्या है कि अब पढ़ नहीं सकते, इनको समझ नहीं सकते, तो आपको इसकी सीधी वैल्यू याद रखनी है। वो वैल्यू होती है वन अपॉन लैम्डा स्क्वायर, और उस वन अपॉन लैम्डा स्क्वायर से ये वाला जब लैम्डा कैंसिल हो जाएगा, यानी कि ये वाला लैम्डा बचा पड़ा है इस यहाँ पे बाहर, और इनटू में क्या आ जाएगा, वन अपॉन लैम्डा स्क्वायर इसकी वैल्यू आ जाएगी। तो इस स्क्वायर से ये वाला लैम्डा कैंसिल, तो ये क्या आ जाएगा आपके पास, टी की वैल्यू वन अपॉन लैम्डा। तो ये आपके पास आ गई एवरेज या मीन लाइफ की वैल्यू वन अपॉन क्या होती है, लैम्डा की इक्वल होती है। जो आपकी हाफ लाइफ थी उसमें क्या आया था, point six nine three upon lambda ये आया था, ठीक है ना, सिक्स नाइन थ्री आया था। अब इसमें ये पूरा कितना बन गया, वन अपॉन लैम्डा बन गया। ये आपकी मीन लाइफ की वैल्यू आ जाएगी। तो अब ये आपकी मीन लाइफ आ गई। कई स्टूडेंट्स को ये समझने में थोड़ा मुश्किल लग सकता है, भाई कोई बात नहीं, धैर्य रखना आपको और इसको दो तीन बार देखना है, फिर आपके आराम से समझ आ जाएगा ये वाला। अब नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट जो टॉपिक आता है वो आता है relation between half life and, यहाँ पे लिखना भूल गया मैं, मीन लाइफ लिख लेना यहाँ पे, half life and mean life या एवरेज लाइफ, ठीक है ना। यहाँ मीन लाइफ आप ऐड कर देना, नोट्स में मैं कर दूंगा, जो टेलीग्राम चैनल पर डालूंगा उसमें ऐड कर दूंगा ये वाला half life and mean life, दोनों में रिलेशन आपको निकालना है। तो देखो दोनों में रिलेशन निकालना है तो हाफ लाइफ क्या होती है, टी हाफ होती है, तो ये point six nine three upon lambda ये फॉर्मूला लिखा। फिर मीन लाइफ का जो फॉर्मूला होता है lambda is equal to, sorry tau is equal to one upon lambda, ये इक्वेशन नंबर दो होगी। दोनों में रिलेशन निकालना है तो देखो ये वाला है ना, जो ये वाली जो हाफ लाइफ की वैल्यू है इसमें वन अपॉन लैम्डा छुपा हुआ है, क्योंकि पॉइंट सिक्स नाइन थ्री के साथ अपने मान सकते हैं भी वन का मल्टीप्लाई हुआ है, क्योंकि वन के मल्टीप्लाई से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और ये वाली वैल्यू क्या है, वन अपॉन लैम्डा है, और इस वन अपॉन लैम्डा की जगह आपको टो रख देना है, तो टी हाफ आपका किसके इक्वल आ जाएगा, इस वन अपॉन लैम्डा की जगह टो रख दिया आपने, तो point six nine three to मतलब हाफ लाइफ किसके इक्वल आ जाएगी, point six nine three mean life की इक्वल आ जाएगी। तो यहाँ से क्या है कि इस बार सेकंड ग्रेड में भी प्रश्न आया था, जो टीचर का एग्ज़ाम होता है, भी हाफ लाइफ आपको दे रखी थी, मीन लाइफ निकालनी थी। तो इस फॉर्मूले से आप निकाल सकते हो, अगर हाफ लाइफ दी हो तो मीन लाइफ निकाल सकते हो और मीन लाइफ दी हो तो हाफ लाइफ। अब एक क्वेश्चन इसमें और बनता है कि half life is equal to, इस पॉइंट सिक्स नाइन थ्री को मैंने परसेंटेज की फॉर्म में लिख दिया। परसेंटेज क्या बना इसका, जब भी किसी पॉइंट वाले नंबर को परसेंटेज में चेंज करना हो तो उसको क्या करो, हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दो, ये परसेंटेज बन जाता है। और परसेंटेज को जब पॉइंट में चेंज करना हो तो इसको क्या करो, वन थाउजेंड से, सॉरी, वन हंड्रेड से डिवाइड कर दो, दोबारा से ये वाली चीज़ पॉइंट में बन जाएगी। तो ये बना sixty nine point three percent of mean life. तो एक क्वेश्चन यहाँ से बहुत बार बनता है, बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं भाई ये कौन सा टॉपिक है। क्वेश्चन क्या बनता है उसमें कि prove that the half life of any radioactive substance is equal to the sixty nine point three percent of mean life. दोबारा समझ लो, सुन लो दोबारा कि prove that the half life of a radioactive substance is equal to the sixty nine point three percent of mean life of that radioactive substance. तो आपको उसमें क्या प्रूव करना होगा, ये वाली सारी चीज़ प्रूव करनी होगी अगर आपको प्रूव करना आ जाए, ठीक है ना। तो ये एक इसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। तो ये आपका टॉपिक था हाफ सॉरी मीन लाइफ या एवरेज लाइफ वाला। अब नेक्स्ट आता है इसमें properties of alpha beta particles and gamma rays and its comparison, ठीक है ना। तो देखो आपकी जो बुक है, आपको बुक में एक बार मैं ये वाला टॉपिक दिखा देता हूँ। बुक में ये टेबल नहीं दी हुई है, टॉपिक अलग तरीके से दिया हुआ है। तो ये देखिए अभी जो आपकी राजस्थान बोर्ड की बुक है इसमें क्या दिया हुआ है, alpha beta and gamma rays and their properties, ठीक है, कि अल्फा बीटा और गामा रेज और इनकी प्रॉपर्टी। देखो इसमें जैसे ये आ गई अल्फा पार्टिकल की प्रॉपर्टी आ गई, फिर इसके बाद क्या है अल्फा पार्टिकल की प्रॉपर्टी चलती गई, ये वाले सारे पॉइंट इसमें ऐड, फिर प्रॉपर्टीज़ ऑफ बीटा रे, फिर इसके बाद प्रॉपर्टीज़ ऑफ क्या आ जाएगी, गामा रे आ जाएगी, ठीक है, ये आ जाएगा। तो मैंने क्या किया कि इसमें से जो जो चीज़ें हर एक पॉइंट में सेम आ रही थी उनको कंपैरिजन करके लिख दिया। उससे क्या होगा, आपकी याद करने में आसानी रहेगी टॉपिक। आपको क्या है कि उसका क्या है, जो आपने कंपैरिजन का टॉपिक लिया हुआ उसके बेस पे तीनों को डिफाइन कर सकते हो। तो मैंने इस टॉपिक को एक टेबल के थ्रू शो किया, आपको वो टेबल याद हो तो आप क्या कर सकते हो, डायरेक्ट याद रख सकते हो। वैसे इस टॉपिक में से कोई एक नंबर का क्वेश्चन आता है और वो सारे क्वेश्चन उस टेबल में कवर हो जाएंगे। तो चलिए दोबारा उसी पे चलते हैं। तो देखिए ये है टेबल इनकी, मतलब इनकी प्रॉपर्टी भी कवर हो जाएंगी और तीनों का क्या हो जाएगा, कंपैरिजन भी हो जाएगा। तो देखो बुक में क्या है कि अल्फा बीटा और गामा रेज लिखी हुई है, लेकिन एक्चुअल में क्या होता है कि ये रेज ना होके अल्फा और बीटा तो पार्टिकल होती हैं और गामा क्या होती हैं, रेज होती हैं। तो मैंने यहाँ अल्फा बीटा पार्टिकल लिखा और गामा रेज लिखा हुआ है। तो अब क्या है कि टेबल में पहले नंबर पे प्रॉपर्टी, फिर वही प्रॉपर्टी अल्फा पार्टिकल के लिए क्या होगी, बीटा के लिए क्या होगी और गामा के लिए क्या होगी।
वो प्रॉपर्टी इसमें डिफाइन की हुई है, ठीक है ना। तो देखो पहली प्रॉपर्टी क्या है, नेचर, मतलब कि जो अल्फा बीटा और गामा इनकी नेचर क्या होती है। पहले तो देखो अल्फा बीटा और गामा होते क्या हैं वो आपको इसी नेचर में पता लगेगा भी ये वास्तव में चीज़ क्या होती है जो अल्फा बीटा गामा अपने पढ़ रहे हैं। तो जो अल्फा पार्टिकल होती हैं ये एक्चुअल में क्या चीज़ होती है, ये पॉजिटिवली चार्ज्ड हीलियम एटम होते हैं। मतलब एक्चुअल में क्या होता है, हीलियम ही होता है, ये हीलियम एलिमेंट होता है। लेकिन क्या होते हैं, एक तो ये पॉजिटिवली चार्ज्ड होते हैं, दूसरी चीज़ ये नॉर्मल हीलियम से थोड़ा सा अलग होते हैं। कारण क्या है कि इस इनकी जो एनर्जी है ना, एनर्जी वो नॉर्मल हीलियम के कंपैरिजन में बहुत ज़्यादा होती है। मतलब ये तीनों ही क्या है, हाई एनर्जी की चीज़ें हैं। ये दोनों हाई एनर्जी के पार्टिकल हैं और ये हाई एनर्जी की क्या है, वेव है। तो अल्फा पार्टिकल आपको याद रखना है भी पॉजिटिवली चार्ज्ड हीलियम एटम होते हैं, हीलियम ही होता है ये। अब नेक्स्ट बीटा पार्टिकल होते क्या हैं कि बीटा पार्टिकल होते हैं electrons with high energy. Electron को ही बीटा पार्टिकल बोलते हैं, लेकिन सामान्य इलेक्ट्रॉन और बीटा पार्टिकल वाले इलेक्ट्रॉन में फ़र्क क्या है कि बीटा पार्टिकल वाले इलेक्ट्रॉन की एनर्जी है वो काफ़ी हाई होती है, ठीक है ना, ये याद रखना आपको। अब नेक्स्ट गामा रेज क्या होती हैं, ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स और फोटॉन्स ऑफ हाई एनर्जी। ये होती क्या है, फोटोन ही होते हैं या इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स ही होती हैं, लेकिन होता क्या है, इनकी जो एनर्जी है ना वो बहुत ज़्यादा हाई होती है, बहुत ज़्यादा हाई एनर्जी की। वैसे तो क्या है कि जो अपने लाइट देखते हैं, सनलाइट आती है, वो भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव होती है या फोटोन होते हैं, लेकिन उनकी एनर्जी कम होती है। लेकिन जो ये गामा रेज है इनकी एनर्जी बहुत ही हाई होती है। तो एक्चुअल में ये तीनों तीनों ही चीज़ें क्या हैं कि जो अपने पहले पढ़ चुके सबस्टांस हैं उनमें से ही हैं। एक हीलियम है, दूसरे इलेक्ट्रॉन है, तीसरा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, लेकिन तीनों में एक प्रॉपर्टी सेम है कि तीनों की जो एनर्जी है ना वो बहुत ज़्यादा हाई होती है। फिर नेक्स्ट दूसरे नंबर पर जो इनका आता है सिंबल, तो जो अल्फा पार्टिकल है इसको टू एच ई फोर से शो करते हैं अपने, ये इसका सिंबल होता है। अब जो बीटा पार्टिकल है इसको माइनस वन ई ज़ीरो, मतलब इलेक्ट्रॉन का वैसे तो सिंबल होता है ई नेगेटिव लगाते हैं, लेकिन NUCLEAR PHYSICS में जो इलेक्ट्रॉन का सिंबल होगा वो ये वाला सिंबल होगा। अब इस सिंबल का अर्थ क्या है, ये काम कैसे आता है ये वाला सिंबल, ये इससे जस्ट आगे वाले टॉपिक में अपने पढ़ेंगे, जो alpha decay, beta decay and gamma decay आएगा, ठीक है ना, उसमें आएगा ये। और दूसरी चीज़ की जो बीटा पार्टिकल है ये दो टाइप के होते हैं, ये भी अपने इसी टॉपिक के लास्ट में पढ़ेंगे। एक तो इलेक्ट्रॉन होते हैं हाई एनर्जी के और दूसरे हाई एनर्जी के क्या होते हैं, पॉजिट्रॉन होते हैं। इलेक्ट्रॉन का जैसे ही पार्टिकल होता है इसको ई प्लस से लिखते हैं, इन पर चार्ज भी इलेक्ट्रॉन के सेम होगा, मास भी इनका इलेक्ट्रॉन के सेम होगा, लेकिन ये एक नए पार्टिकल होते हैं और इनका जो सिंबल होता है इसको प्लस वन ई ज़ीरो से शो करते हैं, इनको पॉजिट्रॉन कह देते हैं। फर्क क्या होता है, बस इस पर प्लस चार्ज होता है और इलेक्ट्रॉन पर माइनस होता है, बाकी इलेक्ट्रॉन का जुड़वा बाई ही है ये।
तीसरा जो गामा रेज है इसका सिंबल ऐसे होता है, गामा बनाने का सिंबल आपको वाई नहीं बनाना, कई स्टूडेंट वाई बना देते हैं, वाई को थोड़ा मोड़ देना है ऐसे और ऐसे बनाना आपको गामा, ठीक है ना। तो ये सिंबल हो गए इसके। फिर तीसरा है इफेक्ट ऑन न्यूक्लियस। इसका मतलब क्या है कि जब ये न्यूक्लियस से निकलते हैं, आपको पता है कि बीटा जो डीके प्रोसेस होती है रेडियो एक्टिव डीके की, उसमें ये पार्टिकल निकलते हैं अल्फा बीटा और गामा। तो जब ये निकलते हैं तो न्यूक्लियस पर क्या इफेक्ट पड़ता है, तो पहले पर नंबर पर क्या लिखा मैंने अल्फा पार्टिकल के लिए, डिक्रीजेज एटॉमिक नंबर टू और मास नंबर फोर। मतलब कि जो आपका न्यूक्लियस होगा उसका एटॉमिक नंबर तो दो से क्या हो जाएगा डिक्रीज, मतलब दो कम हो जाएगा, और जो उसका मास नंबर होगा वो कितना कम हो जाएगा, चार कम हो जाएगा, चार डिक्रीज हो जाएगा। आगे रिएक्शंस आएंगे उसमें देखना भी कैसे कम होता है ये, ठीक है ना। फिर नेक्स्ट है कि जो बीटा पार्टिकल है इनके लिए क्या होता है कि जो इनका एटॉमिक नंबर है वो वन से इंक्रीज हो जाता है। इसमें तो क्या हो रहा था डिक्रीज, इसमें इंक्रीज होता है। अब होता कैसे है वो भी नेक्स्ट आएगा आगे, आपको एक बार ओनली इसको याद रख लो भी होता है। और मास नंबर इसमें क्या होता है सेम रहता है, क्योंकि ऊपर जीरो लगी हुई है मास नंबर की जगह, तो वो क्या रहेगा सेम रहेगा। कैसे न्यूक्लियर रिएक्शन का जो टॉपिक आएगा उसमें ये वाली सारी चीज़ें कवर हो जाएंगी। एक बार हाइपर मत होना भी सर ये होता कैसे है, आप मुझे तो करके दिखाओ, तो उसमें ऑटोमेटिक से अपने करके देखेंगे इनको, ठीक है ना। अब नेक्स्ट है कि ए एंड जेड गामा के लिए क्या होगा, ए और जेड दोनों सेम होंगे, लेकिन गामा रेज कब इमिट होती हैं, but atom moves from higher to lower energy level. आपको पता है कि इलेक्ट्रॉन तो के लिए तो आपने पढ़ा है भी, जब electron higher energy level to lower energy level आता है तो उसकी एनर्जी की एनर्जी क्या करता है, वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की फॉर्म में इमिट करता है, ठीक है ना। यही बताया था, या फोटोन को क्या करता है इमिट करता है, फोर्टीन चैप्टर में आपने पढ़ा था। तो वही चीज़ है कि जब आपका पूरा एटम क्या होता है एक्साइटेड स्टेट से ग्राउंड स्टेट में आता है, तो वो क्या करता है गामा रेज को इमिट करता है। तो गामा रेज तभी इमिट होंगी जब आपका जो एटम होगा या न्यूक्लियस होगा वो हायर टू लोअर ऑर्बिट या हायर टू लोअर स्टेट में आएगा, तभी ये क्या होगी इमिट होंगी, ठीक है ना। अब नेक्स्ट देखो फोर्थ नंबर पे इसकी प्रॉपर्टी है कि जो इनकी वेलोसिटी है, तो अल्फा पार्टिकल की वेलोसिटी 1.4 पॉइंट फोर इंटू टेन की पावर सेवन से लेके और 1.7 इंटू टेन की पावर सेवन मीटर पर सेकंड तक होती है, या इसको अपने शो कर देते हैं V alpha is equal to zero point zero five C, यानी कि सी यहाँ पे क्या है जो लाइट की वेलोसिटी की फॉर्म है, मतलब या तो इतने मीटर पर सेकंड होती है, कम से कम इतनी होती है और ज़्यादा से ज़्यादा इतनी होती है, ठीक है, ये रेंज है इसकी वेलोसिटी की। और जब अपने इसको क्या कर देते हैं सी से डिवाइड कर देते हैं, मतलब लाइट की वेलोसिटी से, तो ये अपने पास इतनी वैल्यू आ जाती है, मतलब इतने सी के इक्वल है। सी की वैल्यू अगर आप यहाँ तीन इंटू दस की पावर आठ यानी थ्री इंटू टेन की पावर एट पुट करो तो आपके पास ये ऊपर वाली वैल्यूज़ ही आ जाएंगी।
तो ये सी की फॉर्म में लिखा हुआ है we alpha यानी अल्फ़ा। फिर नेक्स्ट है कि बीटा की वेलोसिटी कितनी होती है, ये होती है one percent to ninety nine percent of velocity of light. मतलब लाइट की वेलोसिटी क्या वन परसेंट से लेके और 99% तक क्या होती है इनकी वैल्यू, मतलब लाइट की वेलोसिटी की इक्वल नहीं होती है। अगर 100% हो जाती है यहाँ पे तो फिर तो क्या होती है, लाइट की वेलोसिटी की इक्वल ही हो जाती है इसकी वेलोसिटी। लाइट की वेलोसिटी से कम होती है लेकिन लगभग क्या होती है, बराबर होने के करीब आ जाती है बीटा पार्टिकल की जो स्पीड होती है या वेलोसिटी होती है, मतलब इतनी स्पीडली ये मूव करते हैं। फिर नेक्स्ट है जो फोटोन होते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, वो तो आपको पता ही है कि किसकी लाइट की स्पीड से ही चलती हैं। तो जो इनकी वेलोसिटी होती है गामा की, ये क्या होती है, लाइट की स्पीड से ही चलती हैं। तो तीनों आ गए आपके पास। फिर देखो नेक्स्ट पांचवा नंबर पर पॉइंट जो आता है वो आता है कि एनर्जी। एनर्जी इनके लिए क्या होती है, इसके लिए स्मॉल वैल्यू होती है या लीस्ट होती है, आप इसको कम लिख सकते हो, लीस्ट लिख सकते हो। फिर सबसे कम वैल्यू क्या होती है, अल्फा पार्टिकल की एनर्जी की होती है। फिर बीटा उससे ज़्यादा और गामा सबसे ज़्यादा हाईएस्ट। तो तीनों में कंपैरिजन में अगर आपसे ये क्वेश्चन पूछ लें कि सबसे ज़्यादा हाई एनर्जी के जो पार्टिकल या वेव कौन सी है, तो आप बोलोगे गामा रेज हैं, वो सबसे ज़्यादा हाई एनर्जी की है, सबसे ज़्यादा एनर्जी गामा की होती है। अब नेक्स्ट देखो जो अपने पास आता है सिक्स्थ नंबर पे, सिक्स्थ नंबर पे पॉइंट, ठीक है। नेक्स्ट आता है सिक्स्थ पॉइंट इसमें आयोनाइजेशन पावर। तो आयोनाइजेशन पावर क्या होती है पहले वो समझो। आयोनाइजेशन पावर होती है भी जब आप अल्फा बीटा और गामा रेज को या पार्टिकल को किसी मटेरियल पर डालते हो या किसी एलिमेंट पर डालते हो तो ये उसको कितना आयोनाइज करती हैं। अब आयोनाइज का मतलब उसको क्या बना देती हैं, ये कितनी जल्दी आयन बना देती हैं, मतलब इलेक्ट्रॉन उसमें से बाहर निकाल देती हैं, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉन उसमें क्या होगा, बाहर निकाल देंगी तो वो क्या हो जाएगा, आयोनाइजे-, आयोनाइजिंग पावर हो जाएगी। तो अब आयोनाइजिंग पावर आपको याद रखना भी इस एनर्जी की क्या होती है, ये रिवर्स होती है। तो जिसकी जितनी कम एनर्जी उसकी आयोनाइजेशन पावर उतनी ही ज़्यादा होगी, मतलब वो किसी एलिमेंट को आयन उतनी ही जल्दी बनाएगी। देखने में अजीब लग रहा है लेकिन ये एक दूसरे की रिवर्स होते हैं। अब आप कहोगे सर कैसे होते हैं, तो वो आप रहने दो, ठीक है ना। आप इतनी बात याद रखो भी एनर्जी और आयोनाइजेशन पावर में क्या है कि जो जितनी कम एनर्जी का वो उतना ही जल्दी आयोनाइज करता है उस चीज़ को, और जो जितना ज़्यादा एनर्जी का वो उतना ही क्या करता है, कम आयोनाइज करता है। तो आयोनाइजेशन पावर जो होती है वो सबसे ज़्यादा किसकी होती है, अल्फा पार्टिकल की होती है। मतलब ये किसी भी एलिमेंट को बहुत ही जल्द आयोनाइज करता है, बहुत ही स्पीडली आयोनाइज करता है। तो हाईएस्ट होती है इसके लिए जो आपका अल्फा पार्टिकल है। ये होती क्या है कि 100 टाइम्स ऑफ बीटा, बीटा से 100 टाइम्स ज़्यादा होती है इसकी वैल्यू जो आयोनाइजे-, आयोनाइजेशन पावर की, और गामा से 10,000 टाइम, मतलब इसका 100 और फिर, फिर 100 से मल्टीप्लाई, गामा से ये 10,000 टाइम्स ज़्यादा क्या करती हैं, ये आयोनाइज करती हैं किसी भी पार्टिकल को या किसी भी एलिमेंट को।
फिर ये क्या होती हैं, हाई होती है इनके लिए वैल्यू, मतलब ये क्या होती है, गामा से ही क्या होती हैं, हंड्रेड टाइम्स जल्दी क्या करती हैं, ये आयोनाइज करती हैं। और सबसे कम जो आयोनाइज करती हैं वो है गामा रेज। तो देखो सुनने में अजीब लग रहा है भी जिसकी ज़्यादा एनर्जी होनी चाहिए आयोनाइज तो उसको करना चाहिए, लेकिन होता क्या है कि जो आपकी गामा रेज है ना, जब ये किसी मटेरियल पर पड़ती हैं तो आयोनाइज तो क्या है, ये उसे ख़त्म ही कर देती हैं। तो तभी क्या है कि आयोनाइजिंग पावर इनकी सबसे कम मानी गई है। लेकिन जो क्या होता है, अल्फ़ा आपके अल्फ़ा पार्टिकल होते हैं ना, इनकी एनर्जी क्या होती है, लिमिटेड होती है। लिमिटेड इतनी होती है अभी वो क्या करते हैं कि उसको डिस्ट्रॉय ना करके, जो आपने एलिमेंट रखा उसको ख़त्म ना करके क्या करते हैं, उसको एनर्जी प्रोवाइड करवा देते हैं और उसमें से ऑटोमेटिकली इलेक्ट्रॉन या क्या आ जाते हैं, वो इलेक्ट्रॉन बाहर आ जाते हैं और वो खुद क्या बन जाता है, एक आयन बन जाता है, ठीक है ना। तो इस तरीके से आप इसको समझ सकते हो। फिर नेक्स्ट देखो सेवन्थ पॉइंट आता है, वो आता है आपका पेनेट्रेटिंग पावर। अब ये बहुत ही यानी इंटरेस्टिंग सा पॉइंट आता है, मेरे को बहुत अच्छा लगता है ये पॉइंट। देखो क्या है, आपको भी अच्छा लगेगा कि पेनेट्रेटिंग पावर क्या होती है। पेनेट्रेट होता है मतलब किसी चीज़ को आर पार करना, ठीक है। पेनेट्रेट करना मतलब एक सिरे से एक, एक साइड से आपने छोड़ा और वो दूसरी साइड से क्या हो जाए, निकल आए, आर पार हो जाए उसके, वो पेनेट्रेटिंग पावर होती है। तो देखो अल्फा पार्टिकल की एनर्जी सबसे कम होती है, तो मतलब इनकी पेनेट्रेटिंग पावर सबसे कम होती है। अल्फा पार्टिकल को अगर आप छोड़ दोगे या इमिट होंगे जब ये, तो अगर आप इनके सामने क्या रखो, एक पॉइंट वन एम एम की एल्यूमिनियम या पेपर की शीट रखो, यहाँ पे क्या रख दो, एक शीट रख दो आप, और इसकी जो थिकनेस है वो कितनी रखो, पॉइंट वन एम एम रखो, तो फिर भी ये पॉइंट वन एम एम की शीट को पार नहीं कर पाते। मतलब इससे क्या होएंगे, ये कोलाइड करेंगे और यहीं पे रह जाएंगे, इसके आर पार नहीं जा सकते। अब पॉइंट वन एम एम होता कितना है वो देखो कितना होता है कि आपका जो स्केल होता है, जो आपके स्केल लेते हो आप, उसमें देखो यहाँ वन लिखा है, यहाँ टू लिखा होता है और बीच में यहाँ एक निशान बड़ा लगा होता है और ये चार चार पार्ट्स में डिवाइड होते हैं, ऐसे चार। तो टोटल क्या होते हैं, ये दस पार्ट्स में डिवाइड हो जाते हैं एक और दो के बीच, ठीक है ना। तो स्केल का ये सिस्टम होता है। अब स्केल में जो एक पार्ट होता है, ये एक पार्ट क्या होता है आपका, पॉइंट वन सेंटीमीटर के इक्वल होता है, ठीक है ना। पॉइंट वन सेंटीमीटर या इसको वन एम एम भी बोल देते हैं, मिनी मिलीमीटर वन एम एम। मतलब ये आपका बिल्कुल छोटा जो होता है ना स्केल का हिस्सा, ये वन एम एम का होता है। अब इसको क्या करो आप, टेन से डिवाइड कर दो तो वो आपके पास क्या आ जाएगा, पॉइंट वन एम एम आ जाएगा। मतलब इस छोटे हिस्से के भी आगे दस हिस्से कर दो तो उस दस पार्ट्स में से या दस हिस्सों में से कोई एक हिस्सा आप ले लो या पार्ट ले लो तो वो क्या हो जाएगा, पॉइंट वन एम एम। मतलब इतनी पतली शीट भी अगर आप लोगे तो भी वो अल्फा पार्टिकल हैं जो आपके, उसको पार नहीं कर पाएंगे, पेनेट्रेट नहीं कर पाएंगे ये।
अब बीटा देखो, बीटा क्या होता है, ये जो होता है बीटा मोर होता है, मतलब अल्फा पार्टिकल से ये हंड्रेड टाइम्स क्या होती है, इनकी पेनेट्रेटिंग पावर ज़्यादा होती है। अब इनके सामने आप क्या करो, penetrate one centimetre thick sheet of aluminium और पेपर, मतलब एल्यूमिनियम या पेपर की आप क्या करो, वन सेंटीमीटर मोटी शीट रख दो। वन सेंटीमीटर कितनी, ये एक और ये दो, तो टोटल जो ये कितनी डिस्टेंस है वन सेंटीमीटर। मतलब आप स्केल में देखना वन सेंटीमीटर एक से लेकर दो तक उतनी मोटी शीट अगर आप या तो किसकी रखते हो, पेपर की रखते हो, कागज़ की रखते हो, या एल्यूमिनियम की। एल्यूमिनियम तो आपने देखा ही है, खिड़कियाँ वगैरह लगाते हैं घरों में, ज़्यादातर फिटिंग एल्यूमिनियम की कई करवाते हैं, तो वो एल्यूमिनियम होता है, लोहे के जैसा दिखता है जो, ठीक है ना। तो उस एल्यूमिनियम की एक सेंटीमीटर अगर आपको मोटी शीट दी हुई है, थिकनेस वाली शीट दी हुई है, तो उसको भी बीटा रेज आसानी से पार कर जाती हैं, इनको कोई दिक्कत नहीं होती। तो मतलब ये खतरनाक रेज होती हैं अल्फा की तुलना में, यानी बीटा जो पार्टिकल है वो क्या होते हैं, खतरनाक होते हैं। फिर नेक्स्ट आता है गामा। तो गामा क्या है, गामा के लिए जो पेनेट्रेटिंग पावर है उसकी वैल्यू मैक्सिमम होती है, ये टेन थाउजेंड टाइम ऑफ अल्फा और हंड्रेड टाइम ऑफ बीटा होती है, ठीक है ना। टेन थाउजेंड टाइम ऑफ अल्फा और हंड्रेड टाइम ऑफ बीटा। अब ये कितनी मोटी शीट को पार कर जाती हैं, तीस सेंटीमीटर मोटी शीट को, यानी can be penetrate thirty centimetre thick sheet of aluminium और पेपर। अब थर्टी सेंटीमीटर कितना होता है अभी वो देखो, जो आपका स्केल होता है ना, कंप्लीट स्केल, यहाँ से लेके और यहाँ तक आप स्केल लेते हो तो वो क्या होता है, छोटा स्केल होता है, वो फिफ्टीन सेंटीमीटर का होता है। मतलब आप दो स्केल ले लो, उतनी मोटी आप क्या करो, सॉलिड कोई शीट ले लो, या तो कागज़ ले लो या फिर किसकी ले लो, एल्यूमिनियम की ले लो, या फिर आप ऐसे कह सकते हो, आपने स्टील वाला स्केल देखा होगा ना, बड़ा आता है स्टील वाला स्केल आता है जो, तो वो टोटल थर्टी सेंटीमीटर का होता है, बड़ा स्केल जो होता है। तो थर्टी सेंटीमीटर लगभग एक फीट होता है। थर्टी सेंटीमीटर में क्या, क्या होते हैं, एक फीट होते हैं। तो इससे अंदाजा हो जाएगा कि एक फीट मोटी आपको क्या लेनी है, शीट लेनी है, तो उतनी मोटी शीट को भी ये क्या कर जाता है, जो गामा रेज होती हैं इजीली पार कर जाती हैं। मतलब एक साइड से छोड़ोगे उसको आर पार करके दूसरी साइड से वो निकल जाएंगी। तो क्या है कि आदमी के अगर आर पार जानी हो तो आदमी के तो एक मिनट में ही आर पार जा सकती हैं, ठीक है ना। तो इतनी ज़्यादा क्या होती है, इनकी पेनेट्रेटिंग पावर होती है। अब नेक्स्ट देखो, जो एट्थ पॉइंट आता है वो आता है इन पे चार्ज, ठीक है। जो अल्फा बीटा और गामा पार्टिकल आपके इन पे चार्ज, तो जो अल्फा पार्टिकल है इन पे चार्ज जो होता है वो प्लस टू ही होता है, ठीक है। बीटा पार्टिकल है, ये आपको मैंने बताया था हाई एनर्जी के इलेक्ट्रॉन होते हैं, इस पे ई होता है, या कई बुक्स में ई या फिर यहाँ और लगा के प्लस ई दे रखा होगा। ये चार्ज किस पे होता है, पॉजिट्रॉन पे होता है। लेकिन जो बीटा पार्टिकल मानते हैं ना, बीटा पार्टिकल अपने कह देते हैं, वो ज़्यादातर इसी को कहते हैं।
वैसे तो दोनों बीटा पार्टिकल होती हैं, इलेक्ट्रॉन और पॉजिट्रॉन, लेकिन मेनली अपने इलेक्ट्रॉन को ही यूज करते हैं। तो तभी एन मैंने चार्ज लिख रहा है, चार्ज क्या होता है इलेक्ट्रॉन पे माइनस ई के इक्वल होता है, तो माइनस ई लिखा हुआ है। और लास्ट में जो आपकी गामा रेज है ये क्या होती हैं, अनचार्ज्ड होती हैं, मतलब इन पे कोई चार्ज नहीं होता। फिर नेक्स्ट आता है आपका effect on photographic plate. Photographic plate पर क्या इफेक्ट होता है इनका, तो जो जिसकी एनर्जी जितनी कम उसका उतना कम इफेक्ट, जिसकी एनर्जी जितनी ज़्यादा उसका ज़्यादा इफेक्ट। तो क्या होगा, जो आपके अल्फा पार्टिकल होंगे इसका सबसे कम यानी लीस्ट इफेक्ट होगा। जो बीटा पार्टिकल हैं इनका इससे मोर होगा, मतलब इससे ज़्यादा, और इनका क्या हो जाएगा, गामा का मैक्सिमम हो जाएगा, ठीक है ना। जो फोटोग्राफिक प्लेट, मतलब जो बेकरेल ने फोटोग्राफिक प्लेट रखी थी, फोटोग्राफिक प्लेट आप समझ सकते हो, एक्सरे तो देखा होगा सभी ने, वो एक्सरे क्या होता है, एक फोटोग्राफिक प्लेट होती है, एक्सरे वाली जो शीट होती है, तो उस पर क्या है कि ये सबसे कम इफेक्ट, ये उससे ज़्यादा और ये सबसे ज़्यादा। फिर टेन नंबर पे आता है जो इसका एनर्जी स्पेक्ट्रम है, मतलब एनर्जी का अगर अपने ग्राफ बनाएँ, स्पेक्ट्रम क्या होता है, ग्राफ होता है एनर्जी का, तो वो, वो क्या होता है, एनर्जी स्पेक्ट्रम जो अल्फा पार्टिकल के लिए होता है वो लीनियर और डिस्क्रीट होता है, मतलब कि ये एनर्जी इमिट किस टाइप से करते हैं जो अल्फा और बीटा पार्टिकल्स हैं, कैसे इनमें से एनर्जी निकलती है। तो जो इसका जो ग्राफ आएगा, मतलब लीनियर एंड डिस्क्रीट का मतलब क्या है कि लाइनें आएंगी ऐसे, ठीक है, और उन लाइनों के बीच में क्या आएगा, गैप आएगा, भी कंटिन्यूस लाइन नहीं होगी, एक दूसरे से जुड़ी नहीं होंगी, बीच में क्या आएगा, गैप। डिस्क्रीट का मतलब अलग-अलग लाइनें, मतलब बीच में डिफरेंस होगा इनके, लगातार कंटिन्यूस नहीं चलेंगी, ये डिस्क्रीट होंगी, मतलब बीच में गैप होगा इनके। तो ऐसे लाइनें आएंगी एनर्जी की, मतलब पहले ही अल्फा पार्टिकल एनर्जी थोड़ी सी इमिट करेगा, फिर नहीं करेगा, फिर कुछ टाइम बाद करेगा, फिर नहीं करेगा, ऐसे गैप आता है। बीटा जो होता है, बीटा पार्टिकल जो एनर्जी इमिट करता है, इसका ग्राफ ऐसे आता होता है, बीटा का कंटिन्यूस चलता है, मतलब इस पॉइंट पे निकालो, इस पॉइंट पे, इस पॉइंट पे, हर एक पॉइंट पे एनर्जी की कोई ना कोई वैल्यू होगी। अब तीसरा जो आता है गामा, इसके लिए भी एनर्जी की जो वैल्यू होती है, एनर्जी स्पेक्ट्रम, वो लीनियर और डिस्क्रीट जैसे अल्फा का होता है वैसे ही होता है। तो ये भी एक्सपेरिमेंटल रिजल्ट है एनर्जी स्पेक्ट्रम वाले, तो ये आपको ऐसे ही याद रखने पड़ेंगे, ठीक है ना, इसके पीछे कोई लॉजिक नहीं है, ये एक्सपेरिमेंटल रिजल्ट हैं, ऐसे कि ऐसे इनको याद करो। फिर देखो नेक्स्ट आता है eleventh point, effect of magnetic and electric field, यानी इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड लगाएं अगर अपने अल्फा बीटा और गामा पर तो क्या इफेक्ट पड़ेगा। तो क्या होगा कि आपको पता है कि इलेक्ट्रिक फील्ड कब जनरेट होता है, इलेक्ट्रिक फील्ड जब आपका कोई ना कोई चार्ज एग्जिस्ट करता है, तो जिस ऑब्जेक्ट पे चार्ज होगा वो इलेक्ट्रिक फील्ड से अफेक्ट होगा। मतलब क्या होगा, इलेक्ट्रिक फील्ड में कोई चार्ज पर क्या लगता है, फोर्स लगता है। अगर मान लो किसी कोई आपका चार्ज है क्यू, तो अगर ये किसी इलेक्ट्रिक फील्ड ई में रखा हुआ है तो इस पर फोर्स क्या लगता है, F is equal to Q ही लगता है। तो अगर तो चार्ज है किसी पार्टिकल पे, तो उस पर मैग्नेटिक फील्ड और इलेक्ट्रिक फील्ड दोनों ही फोर्स लगाएंगे। मैग्नेटिक फील्ड कैसे लगाएगा वो सातवें चैप्टर में आएगा, वहाँ पढ़ेंगे। तो दोनों ही क्या लगाते हैं, फोर्स लगाते हैं। तो अब क्या है कि जिस पर चार्ज होगा उस पर फोर्स लगेगा। तो अल्फा पार्टिकल पर चार्ज होता है, तो इनको जब आप मैग्नेटिक या इलेक्ट्रिक फील्ड में रखोगे तो अपने पाथ से डिफ्लेक्ट हो जाएंगे ये वाले। मतलब अब क्या हो जाएगा कि अगर मान लो दो प्लेट के बीच में रख दो, एक पे प्लस चार्ज है एक पे माइनस है, तो इनके बीच क्या जनरेट हो जाएगा, इलेक्ट्रिक फील्ड हो जाएगा, ऐसे जनरेट हो जाएगा। मैंने आपको बताया था यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड। अब यहाँ अल्फा पार्टिकल रखते हो तो ये क्या है, यहीं पे ना पड़ा रह के इस नेगेटिव की तरफ अट्रैक्ट होगा, क्योंकि ये अल्फा पार्टिकल पे कैसा चार्ज होता है, पॉजिटिव चार्ज होता है, और ये पॉजिटिव नेगेटिव की साइड भागेगा। तो ये क्या होंगे, opposite direction of beta particle जाएंगे, बीटा पार्टिकल के अपोजिट डायरेक्शन में जाएंगे। अब बीटा पार्टिकल भी डिफ्लेक्ट होंगे और ये क्या जाएंगे, अल्फा पार्टिकल के अपोजिट डायरेक्शन में। मतलब अगर मैं यहाँ पे इनके बीच क्या रख दूँ, बीटा पार्टिकल रख दूँ, तो बीटा किस साइड जाएंगे, आप कहोगे पॉजिटिव की तरफ। भी पॉजिटिव और नेगेटिव रखे हुए हैं और यहाँ दो पार्टिकल पड़े हुए हैं, एक तो पड़ा हुआ है अल्फा और एक बीटा। तो अल्फा तो पॉजिटिव चार्ज है तो पॉजिटिव नेगेटिव की तरफ अट्रैक्ट होगा तो ये इधर जाएगा, और बीटा पे नेगेटिव होता है तो ये नेगेटिव इस पॉजिटिव की साइड आएगा। मतलब एक दूसरे से अपोजिट डायरेक्शन में जाएंगे अल्फा और बीटा। और तीसरा जो गामा है इन पे कोई चार्ज नहीं होता, तो ये नोट इफेक्ट, मतलब इन पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ता इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड का। फिर नेक्स्ट जो पॉइंट आता है वो अपने पास आता है रेंज इन एयर। एयर में रेंज कितनी होती है इनकी, तो मतलब रेंज का मतलब क्या होता है कि अगर आपको सिंपल एग्जांपल के थ्रू समझाऊं मैं भी, आपको अगर कह दें भी आपने दौड़ लगानी है गर्मी में, ठीक है ना, भागना है, तो आपकी एक लिमिट है, एक किलोमीटर दो किलोमीटर, उसके बाद आप थक जाओगे, आप कहोगे भी मेरे से दौड़ नहीं लगती। तो जितनी मैक्सिमम डिस्टेंस आप कवर कर सकते हो वो आपकी क्या है, रेंज है, ठीक है ना, जितनी मैक्सिमम डिस्टेंस तक आप जा सकते हो। भी वहाँ जाके आपकी एनर्जी क्या हो जाती है, बिल्कुल डाउन हो जाती है, ज़ीरो हो जाती है। तो वहाँ पे आप जाके कहते हो भी मैं थक गया, मैं अब नहीं दौड़ सकता। तो वही चीज़ अल्फा और बीटा पार्टिकल गामा की है भी, जब इनको अपने एयर में छोड़ दें फ्रीली तो अल्फा पार्टिकल मिनिमम 2.7 सेंटीमीटर और मैक्सिमम 8.6 सेंटीमीटर तक जाते हैं। ये इसके जानने की रेंज है, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा 8.6 सेंटीमीटर तक जाएंगे, इससे ज़्यादा नहीं जा पाते ये। फिर बीटा जो होते हैं वो 100 सेंटीमीटर से ला लेके और सम मीटर्स तक जाते हैं, मतलब 5 मीटर, 10 मीटर, 15 मीटर, इतनी डिस्टेंस तक ये जा सकते हैं, और कम से कम 100 सेंटीमीटर से लेके। अब जो गामा है इनकी रेंज क्या होती है, सबसे ज़्यादा होती है, ये सम 100 मीटर इन एयर जा सकते हैं, मतलब 200, 300, 400 मीटर तक भी ये जा सकते हैं, एयर में ट्रैवल कर सकते हैं। तो जिनकी एनर्जी सबसे कम वो सबसे कम डिस्टेंस तक, जिसकी एनर्जी सबसे ज़्यादा वो ज़्यादा डिस्टेंस तक।
अब नेक्स्ट है थर्टीन पॉइंट है कि इंटरेक्शन विद मैटर, मतलब अगर आप इनको क्या करो कि किसी मैटर पर डाल दो, ये कोई मैटर पड़ा हुआ है, कोई ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट पड़ा हुआ है या कोई एलिमेंट पड़ा हुआ है, उस पर अगर इनको क्या कर दो, इमिट करवा दो अल्फा बीटा और गामा को, तो उस ऑब्जेक्ट पर या उस क्या है मैटर पर ये क्या इफेक्ट डालेंगे, या उस ऑब्जेक्ट रखा हो उस पर क्या इफेक्ट डालेंगे। तो अल्फा पार्टिकल जब भी किसी मैटर पर डालते हो आप तो वो हीट प्रोड्यूस करते हैं, प्रोड्यूसेस हीट। बीटा भी क्या करते हैं, हीट प्रोड्यूस करते हैं, लेकिन जो गामा होते हैं वो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट और कॉम्पटन इफेक्ट दर्शाते हैं, दिख, दिखता है ये वाला। और फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट तो आपका थर्टीन चैप्टर है भी, उसमें कंप्लीट डिटेल में पढ़ोगे क्या चीज़ होती है, और कॉम्पटन इफेक्ट बड़ी क्लासों का टॉपिक है, तो आपको इसको ऐसे का ऐसे याद रखना है, डिटेल में अपने आगे पढ़ेंगे इसके बारे में। अब ये तो थी भाई आपकी टेबल। अब देखो नेक्स्ट मैंने लिख रखे हैं सम अदर पॉइंट या अदर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। ये वो वाले पॉइंट्स हैं जो ऊपर वाले कंपैरिजन में इंक्लूड नहीं हो सकते थे, लेकिन बुक में दिए हुए हैं, प्रॉपर्टीज़ में दिए हुए हैं, अल्फा में, बीटा में, गामा में, लेकिन तीनों की प्रॉपर्टीज़ में नहीं दिए हुए हैं, किसी एक ही प्रॉपर्टी में दे दिए। तो उनको मैंने क्या किया, अलग लिख लिया, जो जो पॉइंट क्या थे जो आपकी टेबल में काउंट नहीं हो सकते थे, ठीक है। तो ये वाले जो पॉइंट हैं सभी पार्टिकल के लिए होंगे। तो इसमें मैंने मेन मेन बातें निकाल के लिखी हैं। देखो पहली बात क्या है कि जो बीटा पार्टिकल हैं इसके दो टाइप होते हैं। ऊपर मैंने आपको बताया भी था कि इसके दो टाइप होते हैं, एक तो बीटा नेगेटिव से शो करते हैं और दूसरे को बीटा पॉजिटिव से शो करते हैं अपने, ठीक है ना। बीटा नेगेटिव वाले को नेगेटिव बीटा पार्टिकल्स बोल देते हैं और बीटा पॉजिटिव वाले को पॉजिटिव बीटा पार्टिकल बोल देते हैं। जो नेगेटिव बीटा पार्टिकल होते हैं, देखो ये होते हैं and electrons of higher energy, high energy के इलेक्ट्रॉन होते हैं और ये इनका सिंबल होता है। और जो बीटा पॉजिटिव हैं इन पर ये क्या होते हैं, ये एक नए टाइप के क्या होते हैं आपके, आ, आ, क्या बोलते हैं उनको, एटम, एटम में या न्यूक्लियस में पार्टिकल होते हैं नए टाइप के, ठीक है ना। एटम नहीं, क्या होते हैं नए टाइप की ये पार्टिकल हैं। आपने एक नया पार्टिकल पढ़ लिया, जैसे इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन सारे होते हैं ना न्यूक्लियस में, वैसे ही क्या होता है पॉजिट्रॉन भी वहाँ पे प्रेजेंट होते हैं। तो पॉजिट्रॉन क्या है कि फ्रीली नहीं होते, बनते हैं ये। बनते कब हैं, रेडियो एक्टिव प्रोसेस में, आगे आएगा डिटेल में इनके बारे में। तो देखो पॉजिट्रॉन क्या है कि इलेक्ट्रॉन का बाई है, मैंने आपको बता दिया, इस पर चार्ज क्या होता है, पॉजिटिव होता है। आप कहोगे भी सर प्रोटॉन पे भी तो पॉजिटिव ही होता है, तो वो क्यों नहीं होता? लेकिन प्रोटॉन का मास देखो आप, प्रोटॉन का मास इलेक्ट्रॉन के मास से टेन थाउजेंड टाइम ग्रेटर देन है। प्रोटॉन का मास टेन की पावर माइनस ट्वेंटी सेवन और इलेक्ट्रॉन का मास टेन की पावर माइनस थर्टी वन, ठीक है ना। तो दोनों में डिफरेंस टेन की पावर फोर का मतलब जो प्रोटॉन है आपका वो इतना हैवी होता है इससे। लेकिन पॉजिट्रॉन क्या होता है, पॉजिट्रॉन का मास भी इलेक्ट्रॉन के मास के इक्वल होता है, बिल्कुल इक्वल होते हैं मास इनके।
अब नेक्स्ट देखो सेकंड पॉइंट क्या है कि in the decay of beta particles neutrons are changed into proton. जब भी बीटा पार्टिकल एमिट होंगे तो न्यूक्लियस में जो न्यूट्रॉन्स हैं आपके वो क्या हो जाते हैं, प्रोटॉन में चेंज हो जाते हैं। देखो कितनी इंटरेस्टिंग घटना होती है, इंसिडेंट होती है जो आपकी NUCLEAR PHYSICS है, भी न्यूट्रॉन ही प्रोटॉनों में चेंज हो जाते हैं। आगे रिएक्शन भी आएगी इसकी भी कैसे होते हैं न्यूट्रॉन प्रोटॉनों में चेंज, ठीक है ना। बीटा डीके पढ़ेंगे उसमें रिएक्शन आएगी ये वाली। फिर नेक्स्ट क्या है कि फोर्थ पॉइंट है कि पॉजिट्रॉन जो होते हैं इलेक्ट्रॉन प्लस, इनको क्या बोल देते हैं, are also called anti particles of electron. Electron के एंटी होते हैं, एंटी मतलब अपोजिट नेचर के होते हैं इलेक्ट्रॉन के, ठीक है ना, तो तभी इनको एंटी पार्टिकल बोलते हैं। फिर फोर्थ पॉइंट आता है जी कि जो इंटेंसिटी ऑफ गामा रेज है इज गिवन बाय, जो गामा रेज की इंटेंसिटी होती है वो I is equal to I naught E की पावर म्यू एक्स से अपने देते हैं। ये फॉर्मूला होता है इंटेंसिटी का। अब इंटेंसिटी क्या होती है अभी ये आपके दिमाग में आ गया होगा अभी इंटेंसिटी क्या होती है। तो इंटेंसिटी एक एग्जांपल के थ्रू समझ लो। अभी दो बल्ब हैं एक जैसे, एक धीमे जल रहा है और एक फुल लाइट दे रहा है, तो जो धीमे जल रहा है उसकी इंटेंसिटी कम और जो ज़्यादा जल रहा है उसकी इंटेंसिटी ज़्यादा है। मतलब कि क्या है, इंटेंसिटी से अपने को वो चीज़ ज़्यादा ग्लो हुई होती हुई दिखती है। तो वही चीज़ ये है कि जो गामा रेज की इंटेंसिटी है, ठीक है, मतलब गामा रेज कितनी ज़बरदस्त हैं, वो इंटेंसिटी का फॉर्मूला ये होता है। अब आया कहाँ से, ये बड़ी क्लासों में आता है, आपके दिया हुआ था, वैसे इतना इंपॉर्टेंट पॉइंट है भी नहीं ये, लेकिन ये फॉर्मूला दिया हुआ भी इसकी इंटेंसिटी ये होती है। अब इसमें म्यू को डिफाइन कर रखा है, म्यू कांस्टेंट है, उसको अपने क्या बोल देते हैं, एब्जॉर्प्शन कांस्टेंट बोल देते हैं। और it depends upon nature of substance, substance की नेचर पर ये चीज़ डिपेंड करती है। तो ये कभी नहीं पूछा हुआ पॉइंट, लिख दिया, बुक में दिया हुआ था तभी मैंने ऐड कर दिया। फिर जो लास्ट पॉइंट आता है वो आता है human body is badly affected by these alpha beta and gamma rays. Human body पर अगर ये वाली रेज पड़ जाए ना तो ये क्या होती हैं, बहुत ही बैड इफेक्ट डालती हैं। It causes some skin disease and cancer also. इनसे क्या हो जाती हैं, स्किन की डिजीज़ हो जाती हैं या कैंसर भी हो जाता है। जो आपको मैंने स्टार्टिंग में बताया था ना भी पीरे क्यूरी और मैडम क्यूरी दो साइंटिस्ट थे, हस्बैंड वाइफ थे, तो उनकी जो डेथ हुई थी वो भी इसी कारण हुई थी। दोनों क्या थे कि उनको पता नहीं था भी अल्फा बीटा गामा रेज इतनी क्या है कि हानिकारक है, खतरनाक है, डेंजरस है, तो उन्हीं के कारण क्या हो गया, उनको कैंसर हुआ था और उनसे उनकी डेथ हुई थी। तो ये क्या होती हैं, ह्यूमन बॉडी पर अपोजिट इफेक्ट डालती हैं, खतरनाक होती हैं ह्यूमन बॉडी के लिए। तो ये था अभी आपके आज के दो टॉपिक, मुझे उम्मीद आपको समझ में आ गए होंगे। इनको अच्छे तरीके से करके देखना। देखो कई स्टूडेंट हाइपर हो जाते हैं बहुत जल्द, सर ये वाला बता दो, ये वाला बता दो, कईयों के कमेंट आते हैं, तो कमेंट करो, कोई बात नहीं, आपको नहीं समझ आ रहा, लेकिन मैं आपको कहता हूँ कि आप वीडियो को दो या तीन बार देखो तो सही। अगर एक बार नहीं समझ आए उस टॉपिक को दोबारा देखो, आपको कोई ना कोई नई बात उसमें सीखने को मिलेगी, जो चीज़ आप क्या कर रहे हो, छोड़ रहे हो पहले वाले में। तो ऐसे करके आप तैयारी करना स्टार्ट करो, इसको लिख के देखा करो कॉपी में, तब आपके याद होगा।
तब तक के लिए नेक्स्ट पार्ट में अपने इससे आगे वाले टॉपिक करेंगे। तब तक के लिए thank you, have a nice day.